अंकल हम कब तक पहुच जाएंगे जल्दी पहुच जाएंगे कौन से स्कूल में पढ़ते हो वाशिंग्टन के स्कूल में पांचवी क्लास में पढ़ता है इसे पढ़ा लिखा कर बड़ा आदमी बनाना है यही हमारा सपना है अभी तक आप लोगोंने ये काम छोड़ा नहीं नहीं छोड़ देंगे तो जी नहीं पाएंगे कब तक इंसानों की जान के साथ खेलते रहोंगे शराफत के साथ जीने का मन नहीं करता है क्या गाड़ी रोक रहे ये खेत किसके हैं तुम्हें पता है क्यों ये सब हमारा है जंजट नहीं चाहिए इसलिए तुम बाहर चले गए तुम्हारी जमीन की देखभाल विश्वजीत कर रहा है उसकी वजह से यहां कोई और खेती नहीं कर पा रहा है ये जो खाली पढ़ा है वो सिर्फ खेत नहीं गरीब का खाली पेड भी है भगवान ने जंदे या साथ में खाली पेड भी दिया विश्वजीत इसी बात को हेतियार बना कर एक हाट में खाना और दूसरे हाथ में हतियार देता है खो नहीं सकता, क्योंकि खून की बद्बू आती है तुम अगर चाहो तो हूँ, उनकी मुसिबत दूर कर सकते हो उनके हाथ से हतियार छीन कर हल दे सकते हो अरे, इसके लिए मैं क्या कर सकता हूँ? इस जमीन को अगर सब गरीबों में बांट दो, तो वो खेती कर सकते हैं ये गरीब हैं, ये दे देंगे, दे देंगे डैडी इसी के लिए तो हम यहाँ पर आये हैं, दे देंगे मर डालूँगा, अगर कोई भी मेरे विरुद गया ना, तो मैं बोलूँगा नहीं तलवार से काट कर फेक दुगा, ये सुनो, मालिक, चोटा-चोटा करके काट, जुबान पर रखे दो, शक्कर के जैसा गुल जाना चाहिए, अमेरिकर के जैसे खाने वाले हैं, तीका थोड़ा काम होना चाहिए कहां है वो, वो आए नहीं, क्यों? पापा, आपने मेरा नाम दादा जी के नाम पे क्यों रखा? बिटा तुम्हारे दादा जिन्दिगी में कभी नहीं हारे वो जीए भी विजीता की तर है और मरे भी विजीता की तर है इसलिए तुम्हारा नाम उनके नाम पर ही रखा है जब भी किसी काम के लिए घर से निकलो तो अपने दादा जी का आशिरवाद जरूर लेना हमिशा काम्याब रहोगे क्या जीजा यहाँ छोड़कर आप वहाँ चले गए मुझे लगा था कि अमेरिका से आप सीधा यहाँ आकर दावत खा कर जाओगे कोई बात नहीं जैसे ही आपकी शादी हुई आप गाउं छोड़कर चले गए और अब जब आप आए हैं तो आप यहाँ नहीं है फिर भी आपका खेत, खलिहान, जमीन, जायदाद, संपत्ती, जो कुछ भी है हाँ, हाँ, मुझे सब कुछ पता चल गया है और मुझे आप से कुछ जरूरी बात करनी है सिधे यहाँ जाईए यह क्या रे मुझे तो बीर प्रताब की बाते है अच्छी नहीं लगी रे हाँ, मालिक आपके पास खांदानी जितने भी खेत है कल वो सब करीबों में बाट देने वाले है अगर ऐसा हुआ तो एक मुठी मिट्टी भी आपके खांदान को नहीं मिलेगी मेरा बैंड बजाना चाहता है उससे पहले मैं उसका ही बैंड बजा दूना लेकिन क्यों? अरे वाह भाई का प्यार बोल रहा है जब मेरे से तू शादी की थी उसी वक्त मैंने तुछ से कहा था कि सब भूल जाँ याद नहीं है क्या अब कुछ बोलेगी तो जबान काट दूगा छोटे ये गाउं तुम्हें पसंद आया की नहीं? बहुत पसंद आया तुम लोग पसंद आया की नहीं? वो तो बहुत पसंद आया छोटे मालिक एक बार जांग ठोक कर दिखाओ वैसे है नहीं छोटे मालिक धर्थी हिलनी चाहिए अपने गाउं में कितने लोग है जिनके पास खेत नहीं है दो हज़ाद रिष्टेदार हैं तो सब को दो एकड के हिसाब से खेत दे सकते हैं क्या? ठीक है ठीक है आने वाली विजयद रश्मी के दिन रिवेन्वी डिपार्टमेंट को घर पे बुला लो ये क्या है भाई? ये तलवार है जैसे नारियल को छिलते हैं वैसे इसे सर काटते हैं ऐख़ भाई इसे छोड़ दिजे मालिक फट जाएगा नीचे रक दीजे नीचे रखिए कुछ नहीं कुछ नहीं मैंने ना मा को उठाने के लिए क्या नहीं होगा क्या बात मालिक ये छोटे मालिक दो बं को लेकर अपने जेब मेरं आप लिए जोड़े बेटे बॉम के भारे में जानकर क्या करोगे चलो चरो बस हो गया नमा मुझे नहीं चाहिए खालू ना मेरा सोना बेटा प्लीज लास्ट है काज़ा गवाज़ गवाज़ वह यह वह में लुव। क्या है रहे साधा पर निकल गए है पैसा मिलते ही पदल गए क्या आपके साथ रहेगा तो उसे कुछ भी मिलने वाला नहीं है वाई उनको पता चल गए इसलिए बदल गए बुलाया क्या प्यारी बहना कैसी हो नमस्ते भाईया जी नमस्ते जी जा जी नमस्ते जो खाने के लिए बेजा था उसे खाये की नहीं नहीं अभी बाकी है आप खा लेना लेकिन इस कमीने को मत देना जोंकि यह जहां खाते हैं वहीं छेद करते हैं क्यों हो रे पदमाश बेर बोट से तुझे लेकर आने के लिए कहा था ना तो रास्ते में तुने इनका कान भर दिया क्या तो होता कौन है यह कहने वाला कि काउव वालों में समीन बाठ दो यह है कौन देने वाला दिश्वजीत जबान सभाल कर बात कर याद रखना तुम्हारी जबान ही तुम्हारी चान की तुश्मन बन सकती है जी जो जी अमेरिका का पानी पीकर भी आपको जमीन की भूख कम नहीं हुई क्या तेरा भाप और तेरा दादा इस गाओं के बहुत बड़े लोग थे दान धर्म करके जीते थे वो लेकिन उनके जाने के पाद अब यहाँ पर सब कुछ मैं हूँ मुझसे बिना पूछे एक चीटी या मक्खी भी सांस नहीं ले सकती दान्थ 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 मत चबा मेरे सामने दान्थ चबाए तो निकालकर हाथ में दे दूँगा सालों बाद तु यहाँ आया है वो भी कुछ दिनों के लिए चार दिन रुक तुझे एक से बढ़कर एक पकवान में खिलाओंगा उसे अच्छी तरह खा और बिना कुछ सोचे अमेरिका वापस चला जा नहीं तो तेरे पूरे परिवार के साथ जहां तु खड़ा है वही तुझे दफन कर दूगा जल्दी आओ जल्दी आओ अन्दी आओ प्लेन के जैसे उट रहे हैं तलवारे भी उट रहे हैं अगर मैं अंदर गया तो मेरा सिर नहीं बचेगा आप एक काम कीजिए आप इसको लेकर यहां से निकल जाएए मालकी नापको इस आनक में छोड़कर मुझे कुछ नहीं होगा मेरी पती के जिम्दगी में मेरा हिस्सा रहा है और उनके साथ रहना मेरा कर्तब बेह इसे बचाना आपकी जिम्मेदारी है हाएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएए गुट पूप उर्भा उर्भू लार को यह यह रख प्रहू यह यह आजाओ दम है तो आजाओ तो खानदान का नाम रोशन करेगा टी ते नजीक मता समझा समझा ना बटन लेके आरे उजए ए Enemy मता समझा था बटन जान्डारी ना बस्ट करा क्या बटना फिरह थ कि उसे हो लेके उसे हो बहला कlar यह प्याशन संया कि अ भुझा ट को पुझा íंग इनman अॉक्टांग समझा उका बसने ऊके फचन का इन दर्चुछातु किने, अच्छा 5 कितफों, हैं कि अगजा एक कर दो खाटा कर दो दिमाग वाला है तो बहुत ज़्यादा दिमाग वाला है यह ज़ा चूप कर दिखा अगर मेने तुझे सच में मारा होता तो तेरा बोलना सांस लेना सब बन जाता अच्छा तेरी शादी हुई ए नहीं अब तो तु शादी करने के लाइक भ बाफ, यह तू, लड़की का बाफ ओ, चाचा जी, माफ करिएगा, वैसे उम्र में तुम्हें आपसे छोटा हूँ, लेकिन दिमाग में छोड़ यह जाने दीजे, अगर आपकी बेटी की जगहा, मेरी बेहन होती तो भी मैं ऐसा ही करता, सच कहा हूँ मैं, चाचा जी, आपकी बेटी ने जिस लड़के को पसंद लबात दीजे खै तरह कंझा दन नए नदन दन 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 एक दम मारते हैं क्या, अबे तो मारके आई, तो पहल्ई, और सिर, इसर, अब्र, राज़, अब्र, था कि हैं , अब्र, ओ प्र, आर्ज़, था किसनि आए अटार, यह ए निकानाल, देम बड़ने कर लोग its Cons tragen a. औ क्या पढ़ रही हो आई टी सर एक प्रिंस्पल पहाल के जैसा हा रहा है तुम लोगों को गुट मॉर्निंग बोलने में प्रोब्लम है इस साल कॉम्प्यूटर में तुम लोग फेल सॉरी सर गुट मॉर्निंग सर इस बार फिर पास क्या सर आप भी एक गुट मॉर्निंग भी सब्सक्राइब बढ़・बम मांग कर ले रहा है था मुझे बहुत पुरा लग रहा है उफ बात को सुन मेरे साथ है ना गूड मॉर्णिंग तो मुझे बोलेगा मैं ऐसा सोच रहा था लेकिन तूने भी मुझे गौड मॉर्निंग नहीं बोला गुज बीड को अ कंधर हम या ले लो ये घीता के लिए और ये वाली थपड़ मारती तो मदा नहीं आता एक महीने का बिल तुम लोगों ने भरा नहीं है पैसा क्या तुम्हारा बाप देगा मेरे बाप को ऊपर गये हुए बहुत दिन हो गये हैं इसका बाप अभी तक जिन्दा है वेटिंग फॉर कॉल ब आज के लड़कियों के कपड़े देखकर लगता है शर्मया तो इस दुनिया से खतम ही हो गई है अब मैं तो चाहता हूं इसे भी छोटे कपड़ जाए मुझे तो लगता है यह लोग रोड पर ही फैशन शो चालू कर दिये उननीस तो चौरासी में जिसका भी फिगर ऐसा ह उनीस सो चौरामनेवी के बाद से कपड़े थोड़े से उपर हो गया और वो जांके उपर आ गये इससे लोगों का भला होने लगा और जारा आज के जमाने में देखो धीरे-धीरे करके कपड़े उपर से उपर होते जा रहे हैं अगर ऐसे ही चलता रहा तो एक दिन देखन सोचकर ही पुरा लगता है यार कोई ना कोई बंदो बस तो करना ही पड़ेगा ये ऋपर अर्ण फीच Das क्या वाले स्में अ मरे इस्देम्यों के देश में लड़की आधे को छोटे-चोटे कपरे पहन कर गूं रहे हैं देखिये देखिये ज हुर्ज मतात कर्फो पामिया लए विकिया अम गलत नता है आता उते उत मुर्खां वो लड़कियां वो कुछ भी पहन सकती है लड़कों के लिए एक रूस बना हुआ है तो कौन सी आजदी से आप आधा ट्राउसर पहनते हैं ये कौन सी आजदी की सलमान गान बिना शट के गुमता हैं कि सालादी के ताहर शारुकान फटी जिन्स पहनता है आमिरका परिशानी है सर, हम लोग फ्यूचर के बारे में सोच रहे हैं और हम लोवर क्लास के हैं, हमें डिस्टर नगर कीजिए आपको क्या चाहिए, गुड मॉर्निंग ही ना आप कहें तो आपको 500 गुड मॉर्निंग फ्री में कह सकते हैं, पर हमें डिस्टर मत कीजिए कानून को हाथ में लेना, सिर्फ आपको यह नहीं आता है, मुझे भी आता है रगो, सर, तेरा हाथ खाली है ना, बिल्कुल सर, बाल को पकड़, अभी पकड़ता हूँ सारी सर, गलती से मिस्टेक हो गई सर क्या हुआ सर, आप उपर से तो बहुत बुढ़े नजर आ रहे हैं मेरे टॉप को तू मत देख, फूल लोगों के बोट उमको देख, क्या कहा नीचे फूच क्या तुम लोग अफिकंड डांस कररहो बंद करो ना आज बंद करो अא तुम ऐनको शरम नहीं हाती क्या सब देख रहे हैं बंद कर सlorी दोस्तों लडको हर प्रिंसपल के सामने आगर तुम्हें नी मारता तो तुम्हारी बेज़दних हो जाती अबे तुम लोग को शरम नहीं आती क्या सब देख रहे हैं बंद कर पहले इनको बंद करवाओ उसके बाद हम बंद करेंगे, ओके क्या कहा? सॉरी दोस्तों, लड़कों और प्रिंसिपल के सामने अगर तुम्हें थपड़ नहीं मारता तो तुम्हारी बेज़दी हो जाती, इसलिए मैंने तुम्हें मारा, सॉरी अरे छोड़ यार, जिंदगी में पहली बार किसी मर्द के हाथ उसे तब रहे इसने ये सब पूछा किया, अरे यार मैं तो एसे पेल रहा था, अरे मैंने तो अंदाज में टुक दिया, जगड़ा क्यों कर रहे हो, तुने भी तो शीला के हाथ से चपल खाई थी, मैंने उस तुम सोच रहे हो, वैसी बटरफ्लाई नहीं है, डेंजर प्लेयर है, डेंजर, वो लाइन वारने वाले को कैसे कटकरती पता है, कहाँ, वह देखो, क्यों रहे, ये क्या है, लव लेटर समझा, मैं तो लिव लेटर समझा, वो तो समझने के लिए ब्राइट में लिखा है पिछले साल प्रक्तिकल में फेल, इस साल फिजिक्स में फेल, बंदर जैसा चेरा तेरा लाप करेगा, हाँ, मेरे चेरे के लिए गलत मत बोलिये सर, मेरा चेरा शारुक खान के जैसा है, तो, बगवास बंद कर कालिया, सौन, अगर तेरी बहन को कोई ये लव लेटर देगा तो तू चुप रहेगा, सर, मैंने आज तक कभी किसी को भी नहीं छोड़ा है, तो फिर इसको कैसे छोड़ दूँ, तो ये बात है, जड़ा मैं भी देखो तो, अरे बापरे, ये तो सच में बहुत डेंजर है, हलो, एक जवान लड़का वॉली बॉल खेल रहा है, और आप बिना देखे जा रही है, ये, रचिंग करेँ किया, कुछ भी बोलती रहे है, मैं कुछ एकना चाहता हूं अप से, क्या कहना है? Mr.NoMan, Maths करेँ, découvrir, bah также, साइंस, आप साइंस करेँ, भॉमैंस, भॉमैंसarin एक लड़का एक लड़की के बीच में जो होता है वही तो रॉमेंस होता है ना क्यों आपने कभी नहीं किया क्या लाइफ आपकी एक हेरोईन की तरह तो आपकी ब्यूटी है साइंटिस्टों के दौरा बनाय हुआ नुग्लियर बॉम लगती हो आप ऐसा लग रहा है जैसे कि इसी गिफ बॉक्स में पैक होके आरी हो हुँँँ बटर स्कॉच की तरह आपका बन गया बे काम बन गया बे काम बन गया ज्यादा हीरो मत बन देख लूंगी तुझे खरेबापरी देखने को कह रही है मैं दिखाने को तयार मैडम अभी तो बांडरी है उसका बैट स्ट्र कि तरह पिखल जाती है क्या जादू है तुझ में यार यह जादू सबके पास नहीं होता है जादू तो अब चलेगा यह क्या लिखा है मुझे नहीं पता है सर आप ही पढ़ दीजे ना सर नंपढ़ कहीं का यह एक प्रेम पत्र है इसमें लिखा है कि यह तुमसे प्यार न यह क्यों तरे मारे में चक्रा की गिर्रा जाऊ, मैं नहीं देख सकता nggak तक कुपसोरटू तो तो प्यार होजाएगा इ क्यों नहीं कि इतनी खुबसूरत लड़के को किसी को प्यार हो सकता की लेकिन मुझे नहीं हूआ तुम्हें इतना खुबसूरत होने को कहा किसने अ.. शटत अ, बहेब यूरसेल्फ तुम्हारे वनश काल क्या रहा है तुम्हों मुझे ऐसा बोलोगे तुम्हे ज़िख तुम्हे एसा आपने लगोगे.. सभबै। इतना अन्याए है? मैं कसम खा सब लडकों को यह लड़की बागल करके रहेगी यहाँ आप तो मेर उपर जरेगा क्या निछे उतर अरे नहीयान 당तौनगा युअ नॉटी हहन इस क्या कमाल के लड़की हा यह है। है। मैं तुमसे प्यार नहीं करता हूं सर, मैं इस लड़की से प्यार नहीं करता हूँ, एक लुक से ही जान ले ले लेती है लड़की अब चुब-चुब खड़ी क्यों है, कुछ एक्षन क्यों नहीं लेते कैसे एक्षन लुक वो कहरा है कि तुम बहुत खूबसूरत हो कूबसूरत लूग लुक अने कहते वोर तुमको प्यार करता है कि नहीं करता है ये मेरी समझ में नहींicana, कुछ तुम्हारी समझ में आया हो तो मुझे एक्स्प्लेइन करओ मैं उसको खिलाब लोगा तुम खुशोना, okay? नन्दू, देखो, आज तुम मुझे गुड मॉरनिंग गोलना भूल गई लेकिन मैं नहीं भूला, गुड मॉरनिंग, गोलो गुड मॉरनिग अक्साप्तेट बूर्णिंग, सर्णिम गुड मॉरनिंग चाचा जी चाचा जी आजए आप काम कर रहे है आप काम करने से शरी ठीक रहता ह आद्मी तंद्रुषत रहता है ऐसा क्या ? तो फिर आझ से मैं भी कोई काम शुरू कर देता ह। बदन में में ग्रीस लगेगि, तो मैं भी तंदुर्स हो जाओंगा बेटा, काम करने में बुराई नहीं है, पर अभी तेरी पढ़ने लिखने की उम्र है, उसके बात काम करना है, आपकी गाड़ी रेडी है, साड़े साथ सो रुपे देती है, क्या बुला, साड़े साथ सो, मुझे पैसे देने की आदत नहीं है, पोकट में काम करने की मेरी आद इतना गुस्सा करना ठीक नहीं है और नहीं तो क्या उसने आपकी शट को हाथ कैसे लगाया बेटा अगर एक खतरनाक आद्मी हुआ तो अगर ये ऐसा अद्मी होता तो इसके साथ 2-4 लोग होते ना चलिये ना भूग लगी है खाना खाते हैं हाँ चलो एड़ोकेट कुनाल हेयर अरे भाई केस के बारे में घर में बात नहीं करनी चाहिए कोट में बात करते हैं ना ओके सॉरी अब फोन रखता हूं डर सर डर की वज़े से प्यार करते हैं सर हाँ हेई क्या कमाल लग रही हो तुम लेकिन एक बात जान लो मैं तुमसे प्यार नहीं करता इडियट कितनी चर्बी है तुझ में चलोट किसे बाहर जाने को कह रही हो आपके प्यार कर रहे हो तुमसे प्यार नहीं करता तुम मुझे डिस्टॉप कर रहे हो मुझे टॉर्चर कर रहे हो तेरी तो में क्यों ह। चलना माट्ट मैं तुमसे कुछ बात करना चाहता हूँ क्या बोलो सुबा प्रिंस्पल ओफिस में मैं तुम्हें प्यार नहीं करता हां कहा तुम्ने वो नहीं जूट बोल रहा था मुझे तो पता ही था फर्स ताइम जब तुमने मुझे देखा था तब से लाइन बार पता था मुझे तुम आई लव यो बोलते तब भी मुझे फर्क नहीं पड़ता उस प्रिंसिपल के सामने तुम बहुत नाटक कर रहे थे न उसी का गुस्सा था एसा क्या गुस्से में तो तुम और भी खुबसूरत लगती हो येस, I love you खुबसूरत तो प्यार करोगे क्या एश्वरय राय मुझे भी खुबसूरत उससे भी प्यार करते हो किस गधे ने कहा कि एश्वरय राय तुमसे जादा खुबसूरत है कौन है वो जूटा इंसान कूल, प्लीज, प्लीज, प्लीज अश्वरय राय के बार में मुझे बात कर रही हूँ अरे लाइफ में मुझे जादा क्लोज उसके साथ कोई रहा है क्या सच बता हूँ, तुम उससे भी जादा खुबसूरत हो सही कहा तुमने तो तुम प्यार कब करोगी? छोड़ूगी नहीं तुझे, देखते रहा क्या करती चल निकल, चल निकल यहां से यह सब क्या है दीदी, किसे छोड़ूगी नहीं उसी लड़के को, वो जै कॉलेज में कहरा था प्यार नहीं करता अभी आकर रोमेंस कर रहा था जै, और यहां? आया था, दीवार फांद कर सपना देखा क्या? मोने वे, उदर मत देखना वो लोग आपको इग्नोर कर रहे हैं, सार वो पक्का आपको नहीं बोलेंगे, चलिए, सार मैं इसके पाप के उसमीन में से हिस्सा नहीं मांग रहा सिर्फ ए गुड बोर्निंग ही तो चाहता हूँ जब तक यह गुड बोर्निंग नहीं बोलेंगे, मैं आसर नहीं ही रुगा खास रहा है उसकी तरह बिल्कुल जान मत देना प्रिंसिपल सर इतना खास क्यो रहा है, इनको कोई दवाई दो लो ओ, गुड मॉर्निंग सर इसे कहते है रिस्पेक्ट एक घंटे समें जानवरों की तरह यहां खला हूँ और यह मोर्क मुझे गुड बोर्निंग नहीं बोल रहा है क्यों, सर एक घंटे से जानवरों की तरह इंतसार कर रहे हैं तुमने नहीं गुड मॉर्निंग नहीं बोला जानवर को गुड मॉर्निंग नहीं बोलते हैं मैं तुम लोगों को जानवर तिखाई दे रहा है यह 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 चुप प्रीणिपल को गूझ मॉर्णिंग बोलना हम सब का धर्म है तुम लहों से वो किया नि, पता है तुमें जिते इंदीे मुझ आइप्र किणिमन करी दूर करते इसेफ्थ दो टेसे, तो टूर मिया हिंच कुछी पोलते हैं तो मोले अगर ये विल आप है अब आप बीजाब बोले उने जाप भी बो लड़ें देखे आप्षां सेबña देखा है। नहीं बड़ों गोंगा। 300 बार गुढर गुढरिंक लेकर हाथों में मोच आ गई। अबग अर्भार लेकर तुने गुढर गोला। मॉढरीं। मोर्गो तुमारे सुरी का मैं अचाड़ान। गुढर्ण गोलो। बूर्ण शेर। जिलो। मैं आपने निकाहाँ तो अपना गठर बंदी नग मैं बात कर रहा हूं जायां से जाता हूं डरो मत एक छोटा से अक्सिडेंट था आप भी मुझे उल्लो मत बनाई है मैं आपके लिए एक जादूई चीज लेकर आई हूं ये देखिये शहद में भीगा हुआ अवला अगर इसे आपने एक बर खाया ना तो आग के अंदर घोड़ी जैसे शखिया ये रहा वो तू फानी आवला क्या हुआ जब से आई हो तब से रो रही है बताव तो सही बात क्या है ऐसे रोने से थोड़ी नहीं कुछ होगा मुझे उससे डर लग रहा है कौन था कौन है यह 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 क्यों जी मेरे आपनी को चपल जिमारो की ऐसा बोला उसने मुझे आई लव यू कहा तुझे आई लव यू नहीं कहेगा तो क्या रितिक रोशन को दाकर कहेगा मुझे क्या तेली है मैं अपने तेले पर फेले लव ले लाता हूं दाथ तोड़ दूगी तेरे बहुत चरबी चरब गई तुझे तुझे अभी मेरे बारे में जानती नहीं है तेरी सारी खुबशूर्ती निकाल दूगा कॉलेश के गेट के अंदर घुसने भी नहीं दूगा अरे देखना यार फुखवार शेड़नी के चेरे पर तेल है अरे उता जासी की रानी है उसके सामने कोई बात क्या कॉलेश के लड़के मस्ती मजा करते ही रहते हैं पचास साल की हो जाओगी तब थोड़ी नहीं आसे ड्रस में होगी और नहीं तुम्हें कोई ऐसे बोलेग देखा लड़कियों के साथ जो भी गलत होता है उसकी वज़ा कुद लड़किया होती है चलो तुम्हें क्लास में जाओ जाओ वो लड़के किस कॉलेज के थे ते कोन है यार नहीं लग रहा है इसे तो में अभी प्रागा नहीं तुम्हें सब में से विलेन कौन है मैं हूँ भै भाईया नमस्ते भाईया बहुत बड़ बड़िया इज़द देले हो बात यह है कि बड़ों को इज़द देना हमारा खांदानी रिवाज है लेकिन आपने बहुत गलत किया वैसे मैंने क्या कल दिया आप लोगों में से हमा तुम्हें मैं क्या कर एंथ भाईया नमस्ते भाईया आपने उस लड़की के साथ बहुत गलत किया तो मैं क्या करू तो चल के उसे सौरी बोल ज़े हैầnम हम सारी पढ Interior दो खाल भाइला हाँ मैरे रुटिट एकर दो तो है मैनो अलगा राटा है अलगा है तुटिए अलगा है मेरे अपर अटाय है रखाए लृट थैसे तुटाई अलो टूग joke यह जो डिखने अग्या थे छोड़ बहुत चुट चुल यहाँ जी चुल खुल तो जो टल्लिजा भाता चुल के लिग चुल जा थाब दीजेमा उसे के लिग आ जाया से पूर क्या रहा भे घलती कर दी तुने बहुत बड़ी गलती कर दी इसका पावर चाने बगैर तुने इसे बाहर निकाल दिया आस तो तु गया बेटे इसने भाई पे हाथ उटाया इसने भाई पे हाथ उटाया ए दुबादे क्या दर रहो मारो इसे चलो है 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 कborg डट के कर आय कुल कुल हम को कुल क czy कुल कि इसने तो ऐसी कम तैसी कर दी आगे बता पीसर है तू जानता नहीं में चीज क्या हूँ मेरी पहुच बहुत उपर तक है देखना पहले पता देता हूँ चोड़ूगा नहीं तुझे मेरी मा आए रपाव आए गरू आए ये प्याम व्याम, ये उिसेने şimdi को! कंव बुग साथ में राइब कि अवाइब है हुआ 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 है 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 हल आण वर से खेर आया हुग आण आण यह अरह मुर्फ आण ऐAS घो हुगा हुगा है सद्लोंज्शित है र्डॉर आण जिन्हेर गर्ले खेए क्आइछ हुँआ हुँ हुँ अयो रम्पा पहना तेरे पार जहंडूपा में है क्या नहीं है समतिते हैं! संधवते हैं! संधवते ने खिनवा किस्त पंगाली आए! अब देख तरी शकल की मैं, क्या हालत करता हूँ, अब देख इसे मैं ऐसे, छोड़ू का रही तुझी मैं, आप तो दादाओं के भी दादा है, रभू मैंने आपको पहचाना नहीं, मुझे माफ कर दीजिए, मैं हमेशा आपकी, हॉले हॉले हॉले, लग जाएगी मुझे, ल अब दोड़े बाइज का ही महाण, अब दोड़े दोड़े मेरे कॉलेज ऐखता है तो यह चाकु सही जगे पे जाएगी, अब दोड़ें अस्क्रणिए, जरा पांज मैं टुकिएगा, बही तका नाम क्या है? Mohan मेरा नाम Mohan है Mohan है इनका नाम मोहन है मेरा नाम आज के बाद सभी लड़कियों को मैं अपनी मा यैसी अपनी बहन यैसी अपनी बहन यासी मानूंगा देर गाईशमान भबा इसने त्मवारी बैजिती की थी ती न? इसलिए मैंने ये सोचा कि मैं इसे यहां खिच के लाओं बदला ले लो अच्छा भाईया मैंने जितना हमारा उससे जादा जोर से लगी तुम्हें तुम्हें देखो भाईया कॉलेज में रेंग इसलिए होती है जिससे हम दूसरे को जान सके लेकिन लिमिटेड होनी चाहिए हम श्रावन यहां आग् भया को अटो में भिठाके उनके कॉलिज तक ड्रॉप करकर यहां इस दुनिया में इसकी कीमत एक जैसी नहीं होती और कुछ की कीमत चुकती नहीं और वो होती है आशों की कीमत तुम आशों बहारी थी वो मुझे पसंद महीं आया तुम्हारे जग अगर कोई और लडकी हो तो भी में यही करता, लड़किया रोती नहीं इच्छी लगती यही, मुझे यह टेचिंग बचिंग नहीं पुसंग नहीं पुसंग नहीं, अरे लड़को को तो टेचिंग से एक दम दूर रहना चाहिए और केरफुल भी, तुम यहां टश करो कि यहां डिस्टब होगा फिर इस नजर में गायल कर देती है, इतनी दूर से भी करंट मार रही है, ऐसे मत देखो, ऐसे मत देखो मुझे, जै, इसकी खोबसूरती से पिगलना नहीं तो, वा, कितनी खोबसूरत है यह, ममी, मैं तुम से प्यार नहीं करता, रहीं कर के यह, ममी करता हम है, थाँ से जबसाने तो, प से छोष्पठशंगा करता देखो, वा, कला जाने है, प्पैλάई झाहर, कितनी तूरत रहीं क्योंपोर्ण से जरका को कि अवासाफ मुटवाफोर की घया थिए, अलिए, कशली, बैसे, थाए़ना तो, प्कòng si alreadyतने, झाल झाल एक स्वीट पान बनाना चूना मत लगाना हाई मेरे हाथ का पान खाओगी क्या शकल देखी अपनी भागे आसे जल्दी दो भाईया हेलो पान खाओगी क्या तेरा दिमाग खराब है क्या कॉलेज की लड़कियों की साथ बत्तमीजी करते हो नॉंसेंस इडियाट भागल देख कि अधार है क्या भूलो मद बिली नहीं शेरो उसे छोड़ो शोपा मेरे साथ पान खाओगी माइवन ब्लड अपे पान खाने से पले मूलाल हो गया मूलाल होने से मतलब है ना उधर देख गूड मॉनिंग आ रहे है देख चिसिक गनपती का विसरदन किया जाता है ना वैस इसका भी कर देते हैं पानी गंदा होता है यार इवनिंग फोर ओक्लॉक यहां क्या हो रहा एक्जाम तो पास हो गए अब सौफ्ट एरिया हार्डवेर क्या करना है इस पर डिसकस कर रहे हैं यहां बस स्टॉप पे चाहें कहीं भी हो सर बढ़ाई तो कर से कितनी बद्दू हुँ तो इस conditionally कि ऐसे मब लो में हम सब बराबर सर्ट जाइए साथ रील वाली शक्खी ला रियल में इसाइख मेरे मूर को ये बात किसी और को मत बताना है अहां दीवाल पे भी नहीं लिखेंगे जाइए सर नॉटी मूँ जाइए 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 अब मेरी शमाज में आया ये इतना ताकतवर कैसे है अगर ये सामर में रोज खाऊ ना तो एक बात तो पक्की है मैं खुबसूरत हो जाओ ना नजर मत लगा ये क्या है भाई बाते तो बड़ी-बड़ी करता है देखो तो इतना प्यारा बच्चा बन गया है कि मामा के हाथों से खाना खा रहा है बच्पन में लोग कहानिया सुनके खाना खाते है लेकिन मैं अपने चाचा जी का चेहरा देखके यह मेरा दाया हाथ नहीं है यह है अगर यह हांत मुझे खाना नहीं खिलाता तो मेरी भूंकई नहीं मिटती यह पागलों की तरह हस क्यों रहा है अरे हस क्यों रहा है भाई बताओ तो अरे वह कहा ना पहले बात बता बता वनना दाथ तोड़ दूगा तेरे एहाँ हसना बनकर बता बात क्या है या बताओंगा बताना हाँ बता बात क्या है ये या क्या कर रहा तू बता ना अबना जो प्रिंस्पल है ना अब ये किस लिए जल्दी से अपना शर्ट निकांग पैंड पे उतारो ना कोई बात नहीं पता है मुझे हॉल बेड्रूम एक जैसे ही लगते हैं आप बन्यान उतार लीजे मैं चेंज करके आती हूं हुआ हमुआ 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 हुआ हमुआ हमुआ हम् इस घंडी का इतना बड़ा पेट्टूटूऩ वट अ सेक्सीड्यू बड़ी जिल्डरेंस फालतू चीज एखाओगे तो मेरे जैसी मोटी हो जाओगे, समझाया था ना? अब इस अंकल को ही देख लो फालतू चीज देखाके गुबबारे बन गया है, तुम्हें दिखाने के लिए इने लाई हूं, सुबह सुबह उठा करो, एक्ससाइज किया करो, बूस्ट पियोगे तो ताकत बनी रही है यह नहीं हो जारा रहे है रहे हैं अधिर क्यों कर रहा है कि यह निया करो एक बार समयाटे से कोई बारी समझ में नहीं आती है प्रिंशिपर साफ आप ही बताइये ना सर बूस्ट से शरीर को अनरजी मिलती है कि नहीं अगर कोई अंटी अपने हाथ से बना कर दे तो भी एनर्जी अरे तुम लोग अभी कुछ नहीं जानते बाद में प्रिंसिपल साब से पूछेंगे बुस कैसे पीते हैं हाँ भाई हमें भी जानना है सेर वो क्या है बूस्ट इज माइस सेक्रेट इनर्जी अब टीवी नहीं देखता क्या कपिल देओ सचिन तर्डूंकर वो पीते हैं यह समपड़े लोगों का काम है तेरी समझ में नहीं आएगा जा पना काम कर बूस्ट इज माइस अब इसको भी अब ही ही हाना है आ रहा है आज मैं उससे बात में करूँ रहे है हलो नंदणी आए खुबसूरत लड़की सामने खड़ी है और आप बात नहीं कर रहे हैं लेकिन तुम भी तो मुझसे बात नहीं करना चाहती थी है ना आपको कैसे पता पता है यह पर आपको अब पता चल क्या मैं सब कुछ जानता हूं फिर भी बिना कुछ बोले जा रहे थे क्या कहना है कहने को तो बहुत कुछ कह सकते हैं साइंस के बारे में मैंट्स के बारे में फिजिक्स के बारे में केमिस्ट्री के बारे में रोमैंस के बारे में रोमैंस के बारे में रोमैंस एक लड़की ए अब मेरे जैसे नहीं होते हैं मैं तुमसे प्यार नहीं करता नंदिनी मैं तुम्हारी जैक के साथ सेटिंग करवा दूगा मुझे ये कार गिफ्ट कर देना नहीं ही खरीद लेते हैं सेकेंड एंड के बारे में क्या सोच रहा हूं मुझे कोई भी चलेगी इससे रिपेर करके जल्दी से डेलिवरी कर दो नमस्ते मैंने बताया था ना ये जैक के चाचा है नमस्ते कौन है ये लड़की ये नंदिनी है हमारी क्लास्मेट है शर्मा रहो शादी कब है आप हाँ बोलेंगे तो कभी भी कर सकते हैं प्यार एक पवित्र शब्द है वो देवी के चरणों में चड़े फूल जैसा होता है मेरे दिल में जो प्यार है वो अब तक उन्हें भी नहीं पता मेरा बच्चा जय मंदिर में रखी मूर्ती की तरह पवित्र है वो तुमें इतनी जल्दी नहीं मिलेगा तुम कोशिश कर लो मैं भीच में नहीं होंगा मैं तुमसे प्यार नहीं करती क्या चाहिए एकाउंट पर नहीं मांग रहा हूं सेटलमेंट कर रहा हूं पैसा लेकर आए हो मज़ा आने वाला है आने दो ऐसी फटी नोट देकर रॉब दिखा रहा हो इसके अंदर से देखे तो पूरा इंडिया दिख रहा है इस तरफ से देखो तो पूरा हमाला नजर आता है नंदिनी तुम कब आई हां बस अबी आई अच्छा यहां आपी खाना बनाते हैं कोई रसोया नहीं है क्या रसोय में बनने वाले खाने में सिर्फ खाना होता है लेकिन मेरे चाचा जी जो बनाते हैं इसमें प्यार होता है पुष्ट मैन कहां से आये चाचा जी वहीं से कहां से ऐसे वहीं कहां से वहीं तुम कवाचा फगजってる कहां से एकल को की बनाते हैं प्ड़ मोफ़न कहां से खाने जी गुम छत्य से अच्छा अब अच्छे है ना मालिक मालिक छोटे मालिक अच्छे है क्या कि अधियर जै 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 हाँ जैज को देखकर है मालिक के पूर्द देखकर हमें बहुत खोश हुई मेरो आप बता है इतने सालों से वेद्रेत को जेल में हुए आप हुआ आप चुप रहिए कि आज हमें सच पता नहीं को सबाइब भील कोई हुआ खे़ए मालिक और हमारी मालकीन का कैसे कट्ल किया पता है अमारे आकों के सामने कैसे काटा पता है सारे पेपर इसे दे जेजा उस पर साइन कर दे अगर तुने मेरी बात बान ली तो यहां जो घायल पड़े हैं उन्हें मैं हॉस्पिटल पहुचा दूगा और अगर तुने मना किया तो सब मर जाएंगे किया अगर जै कर दूगे हैं तो कहें अगरिक जहें का आ बने क्या आंगर अख़ार इस नКак कि पक्राइबrüक्ण खंश्वार इसे भी बा मैंटे वैंट भूत फोगमा झारए उन्हे से उ और भल derived देख जिन्दा है क्या हाए जय。 शांट हुधी हूँ इतने दिनों तक बताया क्योंनी आपने मदल्दा लेना है उसके घर में उसे खुस के मारूगा आपने क्यों नहीं बताया export बॉलिए पजये बताया क्योंनी आपने जय नहीं जय कि इतने सालों तक इसलिए इंतजार नहीं किया मैंने नहीं उसे बताना है तुम्हारे पिता की इच्छा अब तुम पूरी करोगे पांडों ने वनवास स्विकार किया पर कोरों लड़ने के लिए तैयार थे पर शुरहम भी उनके जैसे थे कृष्ण भी अर्जुन के साथ खड़े थे कुरुक्षेत्र की लड़ाई धर्म के लिए हुई थी, हमारी लड़ाई भी धर्म के लिए ही है, उसके लिए क्रोध नहीं, युक्ती चाहिए, युक्ती, उस कुरुक्षेत्र में कब जाना है, ये तुम्हें मैं बताऊंगा, तुम्हें बस होसला रखना है, तुम्हें अग कि एक बार जांगों के तक है लाई ना नहीं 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 मार बार कर खत्त कर दो इतनी हमत इसकी मारो इसे इतने सालम तक आपके पास किया एक हरी मिर्ची क्या ठोड़ी आपके खिट से आप इतना मार रहे हो यह कैसा इंसाफ है मिर्ची नहीं रहे जोगी मेरे खेट से एक मुठी खास भी खाड़ेगा मैं उसकी करदन काट दूंगा रोई मिर्ची का पावडर लेकर आप अरे पापी हो तुम सबको बड़ी सजा मिलेगी इतना काफी है या और चाहिए तुझे बहुत चर्वी है ना मालिक यही कॉलेज है क्या क्या हुआ क्या हुआ क्या हुआ क्या हुआ क्या हुआ क्या हुआ है वह अपना तीसरा साथ ही का आंगा उसके पास चलते हैं ठीक है जाकर ढूंग कि ला उसे ढूंग कर यह कंभी क्या हुआ क्या हुआ क्या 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 तो सब बिगड़ जाएगा तुम्हें मेरी कसम क्या डाड़ी डाड़ी मेरी फ्यारी गुडिया दुबली क्यों हो गई खाना नहीं खाती क्या अरे डाड एक्जाब्स आरे ना हुआ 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 क्या हुआ मत पूछे जाचाजी नंदनी उस विश्वजीत की बेटी है क्यों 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 मैं सिर्फ और साल का था जब मेरा परिवार मुझसे छीना गया भूल जाओंगा मैं उसे भूल जाओंगा मैं उसे भूल जाओंगा मैं उसे भूल जाओंगा चाचाजी विश्व जीत हमारा दुश्मन है तो क्या उसकी बेटी नंदनी नहीं बदले के लिए अपने प्यार की बले नहीं चड़ा सकते तुम जाजाजी वो लगकी मासूम है जै मासे कुछ कहना है क्या एक अच्छा बती बने रहे ऐसा ही कहना अपने पितासे अभी आप उनके बारे में जानते नहीं है वह जैसा कहें वैसा ही करना हो गा जैसा सोचे वे इसा ही सोच झाटा करना हो और अगर उन्हों ने बुलाया और नहीं गया, तो मेरी गर्दन, खुन सच सणी मिलेगी बेटा, वहां जाकर अच्छे से रहना ठीक है चाचा जी, सिंदु तुम भी मेरे साथ चलो ना नहीं नहीं मैंने ही तुम्हारे पापा को देखकर मुझे डर लगता है तु? हाँ? एसेम्मली में इंग्लिश में बाप करेगा, इसलिए तुझे पढ़ाया और तु कहता है मेरे का जाओंगा मुझे ये मारपेट खुन देखके बहुत डर लगता है पापा उस दिल कहीं का है सुन, ये मेरी ही पैदाईश है न क्योरे कालिया लड़की को देखने से पहले कहा जाता है कि उसके सारी पीडियों के बारे में जान लेना चाहिए लेकिन इसके खांदान में ना तो हथियार से कोई मरा है और ना ही आसने कोई हथियार से मरा है अच्छे, ऐसे काईरो के खांदान वाली यारत है ये किसी भी मर्द को तेरे जैसी ओरत नहीं चाहिए समझी हुँ हाई डाडी मेरी प्यारी गुडिया आजा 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 हाई रहे मुझे क्या होगा मैं राजा के जैसा हूँ बिटा अर अब तो बस तुम ही हो जो मेरे खांदान को आगे बढ़ाओगी मेरे सोने की चिडिया तुमारे लिए एक शेर के बच्चे के जैसा दामा ढूंड कर उसके साथ तेरी शादी करवाकर अपनी सारी जायदाद मे मैं उससे सौप दूंगा ठीक है बेटी अब जा और जाकर आराम कर जा कियो रे कालिया मैं जैसा सोच रहाँ वैसा शेर जैसा दामाद मिलेगा ना ज़रूर मिलेगा माली यह हुई ना बाप बाइया अपने माली को शेर के जैसा ही मिल गया कहां अपने विरольप्पन के पास सहतूपति नाम का एक गंडा है शेर बोले तो शेर बिलकुल शेर जैसा सोते समय गोलियों से भरी हुई बंदुक अपने सात लेकर सोता है अपने माली के पास 2000 एकड़ खेत है पता है ना कौन सा बड़ा 2014 4000 किलो मीटर तक की जमीन सिर्फ उनी के हातों में है तब मिलार दिया जाए तो कई किलो मीटर तक की कंट्रोल उनके हाथ में अगर एक बार बोल दिया तो बोल दिया ये ठीच के मारूगा ना तो पेशाव नहीं भाईया, तुम तो बहुत मजाग करते हो, तुम्हे देखता हो डर नहीं लगता है अरे, तु यहां क्यों आई बेटी, वो भी इस वक्त? डाडी, आपसे अकेले में कुछ बात करनी है अरे तो बोलना बेटी, यह जो कालिया है ना, यह अपने परिवार का ही है मैं एक लड़की से प्यार करती हूँ प्यार करती हो, बहुत प्यार करती हो बचपन में मेरी चपल की आवाज सुनकर छुप जाने वाली लड़की 18 साल की उम्र में मेरे सामने खड़ी होकर अपने प्यार की बात कर रही है बहुत हिम्मत है, तेरी यह हिम्मत मुझे बहुत पसंद आई अगर वो मुझे पसंद आया, तो कुल गोत्र कुछ भी नहीं देखूँगा उससे तेरी शादी करवा दूगा और अगर पसंद नहीं आया वो आपको जरूर पसंद आएगा वो तो उससे मिलने के बाद ही मैं फैसला करूँगा अब जा अब एरूग तेरी मा कहा है मा मेरे कमरे में है ऐसा क्या उसे मेरे कमरे में आने के लिए बूल दे नंदीनी बोल रही हूं कहा है तुम्हारे साथ ही बैटा हूँ मेरे साथ और क्या क्या बोल रहा यो? मेरे पापा तुम्हें देखना चाहते हैं. एक मिनट+. चाचा जी. छाओ बाया, जै? नंदनी के पापा मुझसे मिलना चाहते हैं. चाओधा तारिक बोल दो. अरे रेज, वो तो बहुत क्थर नग है. तुम्हारे पापा अपने पास बॉम रखते हैं क्या तुम तो जानती हो मुझे बॉम से बहुत डर लगता है मैं तो दिवाली में भी पटाको से दूर रहता हूं बस करो जया है चौदा तक मुझे इंतजार करना पड़ेगा तुम परेशान क्यों और यो को तुम्हें अभी अभी आ जाता हूं अभी हां यहां वहां क्या देख रही हो मैं आगया देखा ना तुम्हें आप पानी भरने आई हो अरे क्या बताओं ने अपनी बहु को कल्सी धो के पानी भरने कहा था उसने घिस-घिस के कल्सी ही गायब कर दी क्यों माजी अपने बहु के बारे में ऐसे क्यों बात कर रही हो जब हम बहु बनकर आय थे तो हमारी सास भी हमारे बारे में ऐसे ही बात किया करती थी क्या कहें अब क्या जमाना आ गया है यह भी सही बात है बहन जी बेटी मुझे ज़रा पानी दे दो माजी प्यास लगी है थोड़ा पानी पिलाएंगी क्या? हेई, क्या है इस पानी में? ऐसा लग रहा है जैसे बदन में भिजली दोड़ गई हूँ सोला सालों के बाद आज इस पानी को पी रहा हूँ इसे पी के लग रहा है जैसे मैंने अपनी मा का दूद पी लिया चलता हूं माजी नमस्ते तुम कौन हो बेटे? वीर प्रताप जी का इकलौता बेटा जै यह क्या कर रहे हैं आप लोग मैं तो आपके बेटे जैसा हूँ बेटा सूला साल से हम भगवान से प्राधना कर रहे हैं आज ऐसा लग रहा है जैसे भगवान खुद आगए बेटे तुम कितने दिनों के लिए रुकने वाले हूँ और से मैं यही रहने के लिए आया हूँ यह लीजे कॉफी क्या यह यह कॉफी है क्यों जी अच्छी नहीं बनी क्या यह तेरे चेहरे से भी खराब है दूसरी बना कर लादू क्या तुस्से नहीं होता तो किसी और को रख लू एज़स्ट कर लेगी क्या चान ही तो कॉफ यह प्रया मौ अग्याब डरी अग्याब यह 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 झाल झाल कोही नूर हीरे के बारे में आज तक सिर्फ सुना था, लेकिन उसे देखा नहीं था, शायद वो बिल्कुल तेरे जैसा ही होगा, मेरे सामने सर उठाकर एक लड़का खड़ा है, मतलब उसके शरीर में जरूर किसी बीर का खून है, पसंद आया, तो मुझे बहुत पसंद आया, आज तक मैं अपनी बेटी को नाजुक समझता था, मगर ये तो बहुत बहादुर है, इसने एक शेर को लाकर मेरे सामने खड़ा कर दिया, अब आज से तुम ही मेरे वारिस हो, सिर्फ मेरी बेटी की नहीं, मेरी सारी जमीन जायदाद, और पचास सालों से जिसमान सम्मान का बोज मेरे कंधों पर है, वो सब कुछ मैं तुम्हें देने जा रहा हूँ, कैसा लगा दामाद, हीरे जैसा, शेर की तरह है, मालिक चेहरा देखते ही पता चल गया, आप जिसे ढून रहते हैं, वो यही शेर है, दामाद जी, ये तुम्हारी सास है, कले में मंगल सुत्र लटका कर खाना बनाने वाली और परिवार चलाने वाली एक पनोती, और ये है साला, ये किसी काम का नहीं है, इस घर में इसने क्यों जन लिया मुझे पता ही नहीं है, पता है इसलिए अपने घर के लिए तुम्हारे जैसा ही एक वीर को ढून रहा था मैं, नंदनी, तुम्हारे पापा से मुझे अकेले में बात करनी है, अब बोलो दावाची, आपने स सुना नहीं मैंने कहा केले ले, मैं कौन हूँ आप जानते हैं, जै, जै वीर पताप, इस धरती पर पैदा होकर जानते हैं, जनता की सेवा करने वाले भगवान, श्री वीर पताप का बारिस, मैं कौन हूँ जानने के बाद मुझे अपनी बेटी दोगे क्या तुम्हारे नहीं दोगे मैं अच्छी तरह से जानते हैं, तुम दो चाहे ना दो फिर भी, वो मेरी है, जला मत, मुझे मेरे पिताजी की कसम, तुझे मसल के रख दूँगा मैं, आने वाली विजय दश्मी तक का टाइम देता हूँ, तुने मेरे पिताजी से उनकी जो भी जंपत्ती छीनी है मुझे वापस करते, नहीं तो? तुझे भी नहीं पता की क्या होगा, मैं आठ साल के उम्र से ही बॉम फोल रहा हूँ, ये कोई नई बात नहीं मेरे लिए, नाई, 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 नहीं तो, तेरे दाँत को तेरे पेट में डाल दूँगा, विजय दर्शमी, तु इसे भूलना मत, अरे एक कालिया, दिखा इसे, देखा, देखा बच्चे, इस विश्वजीत की ताकत, उससे टक्कर मत ले, खत्म कर दूँगा, तु मेरा कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा, मेरी बात मान ले, इसके बावजूद तु यहाँ रहना चाहता है, तो मैं तुझे दस एकड़ जमीन और एक घर भीक में दे दूँगा, मुझसे भीक लेकर, तुझे एक नौकर के जैसा मेरे सामने सर जुका कर खड़ा रहना पड़ेगा, उसके बाद, अब उसके बाद भी, तुने अपनी ताकत दिखा दी, अब जड़ा मेरी ताकत को देख, क्कुछब की do खड़ा पंपा, क्यों शौक लगा ना लेकिन धमाका तो बाकी है अभी जाचा जी क्या कह रहा था मैं सर जुगा कर तेरे सामने खड़ा रहा हूँ पूरे गाओं में सर उठा के जीने वाले खानदान में पैदा हुआ हूँ मैं अगर हमारा सर किसी के सामने जुगता है तो वो सिर्फ भगवान के सामने कुट्टे के डर से शेर नहीं भागा करते जौनता है न जिस तरह से तूने मेरे पापा को मेरी मा को तड़पा तड़पा के मारा है न उसी तरह से मैं भी तुझे मार दूंगा दुनिया को उचाला देने वाला सूर्या सिर्क बारा घंटे ही रहता है लेकिन मैं तेरे लिए इस मिट्टी में 24 घंटे रहूंगा यहीं इसी जगह पे मुझे रोक सकता है तो रोक ले लेकिन तू मेरा बाल भी बाका नहीं कर सकता है एदम तो रोक मुझे प्रुषाल दिर्क प्रुषाल रोक लेकिन तू रहा है तो रहा है एदम प्रुषाल रहा है क्या हुआ मा ये दिवाल पर हल्दी क्यों लगा रही हो देखो बेटा इसमें जो लकीरे है इसमें हल्दी लगाकर माता पिता अगर भग्वान को सौब दे तो बच्चों की उम्र बढ़ती है बढ़ती है unden लग कि वा लो मैंड, लगई लगा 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 लुद लगा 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 मुझे क्यों ऐसे पाला मेरी आखों में आसू नहीं आएंगा क्या यह सब देखने के बाद भी मुझे रोना क्यों नहीं तुम रोने वाले खांदान से नहीं आशू पोचने वाले खांदान से हो आज के बाद तुम्हारी आखों में आँसू नहीं आने चाहिए छोटे मालिक गाउं के लोग आए है यह हमारी जन्ता है तुमसे मिले आई है जैसे बड़े मालिक थे वैसे आप भी है मालिक मेरे पापा को आप लोग जानते हैं क्या हमारे गाउं में शायद ही कोई ऐसा है जो उन्हें नहीं जानता हो क्योंकि आपके पिताजी बहुत वीर पुरुष थे गिली डंडा खेलते खेलते शेर को मार दे ऐसे वीर थे वो बेड़े मालिक को जब उसने मारा तो हम कुछ कर नहीं बाए मालिक अपने खेट तुम सब को बाटना चाहते थे मालिक उनकी चापुरी करने के लिए तुम्हारे चोटे मालिक आए है आपके साथ हम लोग हैं छोटे मालिक आपके लिए हम लोग अपना खून भी बहा सकते हैं आज के बाद खून उन लोगों का बहेगा आप लोगों का नहीं आप लोगों का सिर्फ पसीना बहेगा यह लेजिए सोडा में इतना नमक कैसे बहे जा कर शक्कर ढाल कर ला सोडा में शक्कर मिला नहीं है आप जा बहे प्डंश की है अँ में आप वो लोग कितने टीट टॉप सभेद कपड़े में आ रहे हैं जीतने वाली टीम लग रही है और यहां देखो वर उठाने वाले जैसे कपड़े पहने हैं अब मुठा के क्या देख रहा है कितने दिनों के बाद इस मंदिर में आया हूं यहां कुछ भी नहीं बदला चाचा जी पंडिजी एक नाम से पूजा और करनी है नाम है नंदिनी वरशिक राशी अनुराधा नक्षत्र विश्नु गोत्र वो सोच रही होगी कि मैंने उसे छोड़ दिया इसमें भी नीचा दिखा रहा है यार बेटा हूं नंदिनी ने दो दिनों से कुछ भी नहीं खाया है यार बेटा नंदिनी ने दो दिनों कुछ भी कहती हूं तो वो नहीं सुनती नंदु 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 नंद ने इतना खाती है क्या कोई बात नहीं ओके नंदु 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 क्या हूँ खाना क्यों नहीं खा रहे है क्या कह रहे थे तो डैड बॉम है और तुम्हें डर लगता है वो फटा हुआ बॉम। उसे दिखे कॉंडरेगा तुम्हारे पिता को मेरे पिताने मारा यह पहले क्यों नहीं बताया ऐसा क्या कोई भी मर्द अपनी बीवी को सारी बाते नहीं बताते हैं यह उनकी शान के खिलाफ होता है तुम्हारे पापा और मेरे बीच की लड़ई अ खेर वो सब छोड़ो, तुम्हारी माँ कितनी सीधी हैं, और तुम्हारे पापा की शकल गेंडे जैसी है, इन दोनों की शादी कैसे हुई है? ठक गया ए कालिया, मालिक, हम जिसे दामाद के लिए देख कर आएं, वो कैसा है? आपने जैसा सोचा था, वैसा ही शेर मालिक, है ना, लंबा चोड़ा, हट्टा कट्टा, एक दम, अरेरेरेरे, बहुत बहादूर है, मालिक, वो आपको देखे या मुझे देखे एक ही बात है, तुमने पाजी की लंबाई कितनी होगी, छे फिट से भी जादा, अरे, बैठी है ना, इतने इज़द देने की ज़रवत नहीं है अपी से, तु, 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 हाहा, मैं ही हूँ, परदेशी बनकर तो तु यहां आया था, मेरे खानदान वालों ने तुझे बैलों के तबेले म रखके पाला था, तुझे पालने वाले खानदान का वारिस, जय हूं है, ससुर जी, अपनी बेटी की शादी कराने वाला कोई भी बाब दामात कितना लंबा है, किस कलर का है, यह सब नहीं देखता, बल्कि देखता है, वो कितना हिम्मत ही है, ससुर जी, नंदनी से मैं काट दूँगा, है, मेरे हाथ में जो चाकू और बाम है, उससे काम पर बत लगा, है, चला मत, चला मत, मैंने तुझे उस दिन समझाया था ना, है, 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 क्या कहा तरे हाथ में जो चाकू और बाम है, हा, मैं खुद ही एक बाम हूँ फटूँगा, तो बरबाद हो हो जाएगा है मेरा तिमाग खराब मत कर तेरे पास चाक्रू और बाउम है ना तो मेरे पास हिम्मत और बहादरी है मैं मौत से नहीं डरता हूँ इन आखों में मौत का डर दिखता है तुझे उस दिन चो बॉम मैंने घर के बाहर रखा था अगर वो घर में होता तो आस तेरा क्या होता कभी सोचा है याद रखना विजय तश्मी तक का टाइम दिया है तुझे तब तक कि जिन्दगी बची है तेरे पास जिस तरह से जीना है जी ले वालिड क्या है वो शेर के तरह दाहार के जा रहा है और आप चूप है पापा मुझे अमेरिका के लिए वीजा मिल गया है मैं चला जा जाओ दोपकिया काई वीजा यहां तो तु कुछ कर नहीं पाया वहां जाकर का कर लेगा औरे है कायर के जैसा अगर मेरा एक बेटा पैदा हुआ होता ना मैं इस पूरे राज्जे को हिला कर रख देता शेर के घर में शेर पैदा होगा सियार के घर में थोड़े ना उसके बदन में जो दोड़ रहा है वो खून नहीं है जो आला मुखी है मैं उसे बुझाना होगा वो पहली बार जब घर में आया तो मालिक ने उसकी गाड़ी उडा दी लेकिन उसने तो सीदा सीदा एक साथ नो गाड़िया उडा दी उस जिदी डिन मैं समझ गया कि उसके पास अपनी दाल नहीं कहने वाली जब से उसको देखा है तो मालिक की हवा निकल गई है वो बहुत घवराय हुए है चलो हम यहाँ से निकलते हैं कहीं नहीं जाएगा शेर की गुफा में शेर की गुफा में जा रहा हूं पता नहीं जिंदा लोटूंगा की नहीं अरे बेवकूप ओ चलो अंधर क्या हुआ मैया बरा हुआ भी प्रताब ऐसा लग रहा जिंदा हो कर ख्या गया इतने बड़े घर में उसे मैं कैसे डूनूंगा एप झाएगा ख़ियो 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 तराक लोग इतने ूट कुई बचन नहीं जाये जेल में 16 साल से हम 16 साल से जेल में थे हम आगों के सामने मेरे मालिक को बारा था ना भाई रुख्यों एक चोटा सा काम है वाही पूरा करके तुम्हारे हादों से ही मर जाओंगा मैं तुम्हारे मुचों की कदम घार कर गेता है कोई भी यहां से बचके नहीं जाएगा रुको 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 एक मिन डुको मेरे थोड़ा सा काम बागी मैं उसे पूरा कर दूँ अंधेरे में पैदा हुआ पे वो गोव इंसान मैंने तुछ से कहा था कि घर के अंदर मज्जा देख मेरे चेरे की आलत देख वो लोग एक एक करके मार रहे हैं क्यों बें शेर बनता है छेर नहीं कहीं का है शेर को तुने कभी देखा है क्या वो देख वहां बैठा है है मालिक है मालिक मालिक मैं इन बेवकूर की वज़े से यहां पर आ गया अप जरह को ना मैं सच यह रहा हूं पहने सीने की सीना यहां होता का यह भी य乐 कब बदल गया पता ही नहीं चला 감ल बद्धा मैंने आपको देखा है। मेरा क्या वदल किया पटा ही नहीं चला। मैंने भगवान को नहीं देखा लेकिन आपको देखा। आप तो मेरे लिए भगवान है। भगवान है आप मेरे लिए। एक्टिंग मत कर.. अपना मुह बंद रख.. चाचा जी... बोलो जे इन लोगों को पार्सल करा दीजें आजड़ा ओपर वह उठाव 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 अराम से निफीक पावड यहांपर क्या हो रहा है वह उपर क्या इमांग में क्या चल रहा है समझ में नहीं नहीं आरा है थो सब को यहां से असाम पार्सल किया जा रहा है लिकी जल्दी करो यहां पर दारू-अर्मटन के मजे लिया है ना olacak जाने के बाद कड़ी धूप में तेरा तोबला सुखी-डोटी जैसा हो जाएगा यहां भी तो मार कार के सुखी रोटी ही बन गया हूँ इसके बाद भी वहां भेज़ने के क्या ज़रूरत है मालेक मेरी वज़ा से आप एक बोरी बरवाद मत करो मालेक उठागे डालो इसे करते चले आ रहा है एक अंडेक्टर बस ना बोल लगाओ कि कोई भी एर पॉलिशन ना फेलाए हमें आना तो फ्लाइट से चाहिए था लेकिन यहां पे एरपूर्ट नहीं है एरपूर्ट है प्लाइट नहीं है शादी का कार्ट साथ पे लाए हो ना तुम्हारे पस उस अधरस है ना जास कारहा हो मुझे घुन पता नहीं है कि इसे वे रिकर्ड की तरह बजे जा रहा है तेरे साथ जो लोग गय थे वो लोक है मैं पिया नहीं तब भूल गया सुबह होगी तो सब असाम में होंगे असाम में क्यों वो क्या है जब वो कल मार रहा था तो असाम का नाम ले रहा था देख जो है साब साब बताओ वरना वो गरम पनी उठागे तेरे सर पी डाल दूगा यहां जै कहा रहता है यहां नाम सुनता ही मुझे लीकेज प्रॉबलम हो जाती है यह कौन सी फिल्म दिखा रहा है फिल्म दिखा दा तो फिर भी चलता यह तो बाइसकोप दिखा रहा है यार ए खड़े माथ हो बैट जा बैटने से ज्यादा अच्छा दिखाई देता है लेकिन यह सबज में आ रहे है कि देखना क्या है नाला है कहीं का हाथ क्यों जोड़ रहा है अबे किस किस को देखकर हाथ जोड़ना यह पहले बता दे यह बच्चे डर रहे हैं पहर अटा जल्दी हम लोग भी ना सोचे समझे इस गाव में आगे जिन्दा वापस जाएंगे की नहीं जाएंगे तो क्यों वड़ा रहा है इसको उरतिये सफ्टी जयी एकना में दियूं जाकरा एव कर दो कि चोड़ने अधिनी तेरे फ्रेंड्स प्लड़के ही है क्या लड़किया नहीं है है छोड़ दो उन्हें यह क्या तुम लोग यह कैसे यह तुम्हारा ही घर है हमें तो लगा कि किड़नी चोर हमारी किड़नी निकालने के लिए लेकर जा रहे है अरे नहीं नहीं यह हमारा ही गर है अंदर नहीं माते अंदर नहीं आना हमें जिन्दा तुम जिसकी शादी में जाओगे उसकी शादी नहीं हो पाएगी भाई अंदर जा यहां कहानी क्या सुन रहे हैं अंदर जा नहीं तो एक दूंगा अब बोल कल अपने जो लोग गए थे उनमेंसे कोई नहीं लोटा इससे पूछने पर ये बार बार असाम असाम किये जा रहा है उसका नाम सुन्द ही पेशाप कर देता है जो लोग उसके साथ गए उसे कुछ तो हुआ ही होगा अब हमें कोई न कोई रास्ता तो निकालना ही होगा उस जह को ऐसे नहीं छोड़ सकते हैं उसे सबक सिखाना बहुत ज़रूरी है सबक नहीं रहे उसे खत्म करना होगा पीचे आप लोगों में से जै कौन है आपकी तारीफ सोम राज जै मैं हूँ विश्वजीत के लोग दिखाई नहीं दे रहे हैं उन्होंने तुम्हारे खिलाब कमप्लेञ्यन किया है कमीश्यर ने तुम्हें लेकिलाने को कहा है ॹवे शवजीत के लोग नहीं दिख रहे मतलब इस गओ में पतानीष क्या क्या हो रहा यार्ड जबसे आए तबसे टेंचरी मामा उससे अकेले क्यों जाने दिया मामा मुझे तो बहुत डर लग रहा है मामा उसके लिए मर्डर हो वो बुलिस वाला उसका कुछ नहीं विकाड़ पाएगा कि अच्छा कि अच्छा कि कि अच्छा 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 झाल ईंटलो मुग जा अखार शुट्त बीज बीजर शुटे प्रne ए खर्ट हुआ अजाएञ टॉआ टॉआ तॉआ हुआ जाएग ठट टॉआ जो जुआ हुआख टॉआख तॉआ कर एंग लुआ हँ इंग न रघृ जूआ फ दॉआख फॉआ टॉआ जूएब तॉआ sweeping लगे कि लुआ हूँ अलो ये रफ बंतत वप्स टmental mercury K ् येंग वे बंत भेंग कि अब अब घुझ आख़ अब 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 है अब हुझ कि अब मुझे शूने की तेरी हिम्मद कैसे हुई मुझे पकलेगा पकड़ना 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 ले चलताने तुमें अपना नाम सोमराज पताया ना यहां तो गडेश लिखा है, मुझे पागल समाज रखा है, मेरे एरिये में आएगा तो टुकड़े करके कुट्तों को खिला दूँगा, शायद तेरा बाप तुझे बताना भूल गया, शेर के मुझे हाथ नहीं डालते हैं, चल भाग जा, जाओ यहाँ से, के लेकालिया, आस तक तुने कभी ठीक से शिकार किया है, क्या, बंदूक रखो जा, पॉन बज़रा उठाईए, हाँ, हाँ, पता है, पता है, एफोन उठा, क्यों सोमराज, उस लड़के को खत्म कर दिया न, अगर जिन्दा है तो मेरे पास लेकरा, हम मिर्च पाउडर से उस की मसाज करेंगे, अरे ससुर्जी, आप, होच कर, होच कर, अरे क्या ससुर्जी, कैसे पठाके भेजे थे आपने, ससुर्जी आपके सारे पठाके तो फुस निंकल गय, मैंने तो सूचा था, आप बड़ी पौँची हुई चीज हो, चीज़, चीज, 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 तेरे बास विजय दश्मी तक का टाइम है इस तरह की गलतियां करके अपना टाइम वेस्ट मत कर है हाँ छोड़ क्या हुआ मालिक सोमराज को तूने ही कहा था ना कि वो बड़ा गुंडा है अब वो हाथ में कैसे आएगा असाम ही होगा क्या कहा बे क्या पकवास कर रहा है असाम ही होगा उस दिन से एक ही बात रटे जा रहा है क्या पागल हो गया है क्या सभी को जाना पड़ेगा असाम हां आसाम जाना पड़ेगा मैं सही कह रहा हूं मालिक इसे ऐसे छोड़ देंगे तो अच्छा नहीं होगा इसके टुक्रे ट लेकिन कब और कैसे उसका खेल खात्म करना है यह मैं अच्छी तरह जानता हूँ इस समय यहां क्या करने आई हो मुझे जैसे मिलना है अंदर जा बेटी थैंक यू ए रुक बाई जाने दे उसे कि अच्छी तुम लोग तलवार लेके रखो किसलिए यह वो लड़की यहां आया है तो पक्का वो लोग भी यहां सकते हैं है यह नननी तुम इस वक्त यहां कैसे हैं आज मापापा की बहुत यादारी है एक बिना मापाप का बेटा एक बिना जड़के प्यड जैसा होता है जब तक मैं यहां नहीं आया था मुझे अपने मापाप की आद नहीं आती थी नजाने कि अब मुझे बहुत यादारी है तुम लोगों ने खाना खालिया यह चलो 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 यह सब किसलिए नंदनी मेरी माँ ने आपके लिए बहुत ही प्यार से भेजा है प्यार से भेजा है इसमें तो काजू बादाम पिस्ता है अगर मैं इसे खालूंगा तुम्हें रात को सो नहीं पाँगा तुम्हें भी साथ रुखना पड़ेगा तुम्हारे पिताजी कम बॉम पोल रहे थे क्या जो तुम्हारी माँ ने ये बॉम भेज़ दिया है कहीं तुम कोई प्लान कर तो नहीं आए ना मुझी इस तरह से मत देखो तुम्हा थोड़ा सा डिस्टेंस मेंटें करो नजदीक्या मुझे पसंद नहीं है ये पिस्ते बादाम से बना अगर मैंने खालिया तो फिर मुझ से अधिर बिल्कुल भी नहीं हो पाएगा अधिर कब तक मुझे इस तरह से देखती रहोगी चुम्हा देदू हम तो देदो ना अधिर नदड़ी अभी और भी पिर देखती घाता हीएगा इसके का अधिर दूक्राणा तो अधिरीक्या से भी आधिय का बवला विग आधिने थे नहीं करुआ है थायाधिक्या नंदानी सच में यह बहुत हिम्मत वाला है कि आखों के सामने ही तु छोड़ूंगा नहीं तुझे मुझे मारने के लिए दिनताय किया है और दूसके साथ कोज मना नहीं है चोड़ूगा नहीं तुझे मुझे बतमीज लड़की नहीं चाहिए काट कर ठेक दुना तुझे हां मार दीजे फिर भी उससे ही त्यार करोंगी पाहत हो गया हिसाब से जादा हो गया जब भी मैं कहता हूं आप नहीं नहीं करके बीच में आ जाते हैं है उससे लड़काना है न तब पहले उसकी कमजोरी देख फिर वार कर पता है उस छोटे लड़के की ताकत उसका वो चाचा है है कालिया अब बस तुए काम कर किसी भी तरह उसके चाचा को पहाड़ी पर बुला और उसकी कहानी खत्म कर दे यह हैं यह येव येव क्खचच बहिए। कि अच्छच झाई कि अचु梁! और नहा कि कि अच्टव कि कि हर भाई औॉ कि हिए। एः उन्ञे जयाजु हाइ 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 अल्हे मैं शक्रो में बाइ के लिए तुम लोगों को खेट पिले इसलिए तुम लोग क्यों ऐसा कर रहे हो क्यों ऐसा नहीं इसकी बातों में बताओ यह मतलबी इंसान है मार डालो इसे मैं बोला चोर दो थे हैं नडेर नहीं कि पूरे है यह न खोर दो ख़ेक्व कuju वसकेंजचर जहाँ यज बड़े मन के ओभाइ भ利 बयाई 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 यह बात जय को पता नहीं चलनी चाहिए अब उसे कुछ कुछ भी नहीं बताना कुछ भी नहीं मेरे बच्चे को खाना कौन खिलाएगा कौन उसकी देख्भाल करेगा मेरे मेरे बच्चे को अच्छे से संबालोगे उसका ख्यान रखोगे मुझे वच्छ दो कया वसकी कुले को अच्छ दो क्यार आमरो पिर दो कश्ची आश्मंगड MBA आप इंव इस वाइन हुए पुषचा हुए इसाय वर भूँक घगा हैं उनकितक रत के दस बज़े हं भूँक लग हुए कहां रह गये वह का चाचा जी पर सब्सक्राइट चाचा जी तो शहर गए है शहर गए है किसलिए वो तो हमें नहीं बताया अकेले ही चले गए चाचा को क्या हुआ है अगर वो जिन्दा है तो मुझे उनके पास लेके चलो और अगर वो नहीं है तो मुझे उनकी लाश देखनी है कि अगर यजश देखनी अगरे में हुआ अगरा कि अगरे में तो यह तो इस देखनी है चाचा जी आपने शादी क्यों नहीं की शादी कर लेता तो तो तुम्हारा ख्याल कोन रखता शादी के बाद तुम्सें ऐसे प्यार कर पाता गया जाजा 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 झख अज कर दो चॉचे घज अज चाच चाच अज चाच चाच चाचिव ईलोन ई ईलोन ऑच पिता की कमी कभी खल्ले नहीं दि, माका प्यार दिया मुझे, जाचा जी, नहीं, मैं नहीं रोगा, इन्होंने मुझे रोने से रोका है, नहीं, नहीं, अब विश्वजीत रोएगा, उसने मुझसे मेरा सब कुछ छीना, मेरी चाचा जी के बगल उसकी भी कबर खोदो, तुम्हारे पिता जी शादी के तैयारी कर रहे हैं, पता है, वो चाहते हैं उनके पसंद के लड़के से शादी हो, पता है, सब कुछ पता होने के बाद भी तुम शान्त हो, पती कैसा होना चाहिए, ये किसी शाष्टर में नहीं लिखा है, ऐसा लिखने वाले, अगर उस जमाने में होते तो, जैसा लड़का होना चाहिए, वैसा ही होता, मैंने जिस से शादी की है, वो इनसान नहीं है, जानवर है, उसी के साथ मैं अपना जीवन बिता रही हूँ, ये जिन्दिगी नहीं, वैस्याले है, शरीर को नोच-नोच कर घायल कर देता है, और मैं सारी रात तडपती रहती हूँ, सारी औरते अपने पती को सीने से लगाये रखती है, लेकिन मेरा पती काटों की तरह चुबता रहता है, तेरी जिन्दिगी मेरे जैसी नहीं होनी चाहिए, तुमें एक अच्छी में है, उसे बरबाद मत करना, तुम हमें भूल जाओ, और उसके साथ भाग जाओ, क्या बोल रही थी तू, इतने सालों से तू मेरे साथ है, ये सिंदगी नहीं है, क्या, पती की बेसती करवा कर, इसे भागने के लिए बॉल रही है, तेरी तू, क्या बोल ले थी मेरे बारे में, मैं तेरे लिए जानवर हुना, तो अब तू देखेगी, कि ये जानवर तेरे साथ क्या करेगा, तेरे कपड़े उतार कर मैं तुझे नंदा करने वाला, तू बंद कर अपना, और यही रुक, अगर यहां से हिला तो मार दूँगा, यही र बढुखकर सब देख, अलिए, ऐसा मत रही जी, ऐसा मत कीजिए, ऐसा मत कीजिए, ऐसा मत रही जी, एसा मत रही, जानी, बढ़ करने अधा, और जारीये तू, नहार डालूँगा, कान खोल कर सुनले, रिजय दश्मी के दिन, मेरी बेटी की शादी होगी और दूसरे दिन तेरी मौत होगी जानल यहां से अरे एक आलिया कहा है वो सुबा से वो नहीं दिखाए मालिक संधी जी को फोन करके बता दे विजय दश्मी के दिन शादी होगी मालिक विजय दश्मी के दिन एक पित्ती भर का बच्चा मुझे समय देता है अब अगर उसी दिन मैं उसे मौत दूगा तो कितना मसा आएगा चल जा कर सारे हथियारों कोई कठ्या कर एक आलिया तुम मुझे एकेला चोड़ कर कहां चला गया इमेर अचिपिती छिघ महाँ उसे मया इत्तॉ इतब पुम ऌबहें तो PF आएबहें। ई lendा प्रफ एकária आग पाप उपाँ स्वा सिर अपन्याव स्वा ह। हॡग कि अुआ हो अह बस खड़ कि आव वो जआान अ खो अ आए अरे आओ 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 क्या है इस वक्त तुम आ रहे हूं आखिर ये सब कौन सभालेगा वह माने का है और मैं भी कह रहा हूं प्लीज तुम यह से चली जाओ मैं क्यों जाओ फिर मेरा प्यार किसी से डरता नहीं वो जरूर आएगा जब भी किसी काम के लिए घर से निकलो तो अपने दादा जी का आशिर्वास ज़रूर लेना है हमेशा काम्याब रहोंगे आज दूले के साथ पंडित जी भी आसाम जाएंगे नंदिनी आखरी बार तुम से बोल रहे हूं तु यहां से भाग जा बिटा कब से पूछ रहा हूं और तु पत्थर के जैसा खड़ा है कहां है वो कालिया थिखाई नहीं दे रहा है कहां जाकर बर गया कि मालेक उधर देखिये एसे क्यों खड़ा रहे चली यहां झाल झाल इसे पार करके आगे आएगा तो अच्छा नहीं होगा हमारे बीजो भी समस्याएं हैं उस पर एक बार शादी हो जाए फिर बात करेंगे शौक से करिये एं? बहुत ही डिफरेंट लग रहे हो लेकिन मैं समझ क्यों नहीं पा रहा हूँ पंडी जे, मंगल सूत्र दीखिये जाए भाईया पिनाए उसे तेरी तुप मालिक जाओ उसे मार डालो नहीं तो तुम सब मर जाओ दोनों काम नहीं होंगे मालिक आपके लिए मैं क्यों अपनी जान दो हाँ? मैं एक अच्छे इंसान के लिए अपनी जान दे सकता हूँ क्यों अब है घुर्ता क्यों है? इस साल से तुझे खाना खिलाने वाली वो मेरी माँ है उस माँ कि तुमने साड़ी उतार कर उनकी बेज़ती नहीं की उसी दिन मुझे पता चल गया कि तेरी मौत भी ना बहुत ही करीब है साबबाश बेटा तुझ बहुत बड़ा मर्द बनता है ना? इतने दिनों से हमारे गाउं के लोगों को पाप के जाल में फसा कर रखा पापी? इन सब की तो आखे है नहीं? हम मन नत मांगते थे कि इनकी आखे खुले अले! जैर! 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 उसकी लाश के उपर जाकर रो जा! जैर! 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 हे भगमाल! मार दो! मुझे भी गॉली मार दो! उठावाली उठावाली उठावादा उठावादा! सबाश! हूँ? आँ! यह मारपिट मुझे पसंद नहीं है चलो निकलते हैं यहां से चलाजा मैं भी इसी मिट्टी में पैदा हुआ हूँ तेरे खांदान के खुन और मेरे खांदान के खुन में कोई फर्ट नहीं है अब आज यहां या तो तू रहेगा या मैं रहूगा चलाजा आज विजय दश्मी है आज तेरा टाइम पूरा हुआ यह टाइम मैंने तुझे दिया था यही मेरे पिदाजी की खुआइश भी थी चलाजा तू इस तरह की सोच रखता है तेरी हिम्मत मुझे पसंदा ही लेकिन यह बहुत मेरे और उसके बीच की है तू बीच में माता बीच जेरी है हंब जढ जए सु जएंग! हंब! हंब! अईल ी जेई आड़ो नेई! यज येईफ! येव! येव! हाली! कुछुछ। कुछ शफ्ण बार बार। कुछ पर। खार। कुछ कुछ वञ कुछ झाब झाब hm! प्रुफ एक प्रुफ एक जा जाई! एक वड़िय। आप में तो चकाट कर पैंडोंगा तो मुष्य काटेंगा जल साइन कर मैं ने कहाँ साइन कर जय तो जीत कया जय तो जीत कया हाहाहाहा किसी को मरने के बाद दफना दे लेकिन तुझे तो जिन्दा दफना देना चाहिए तुने अपनी खुशी के लिए सब को रुलाया है लेकिन देख तेरी मौत पे रोने वाला कोई भी नहीं पती खाना देगा खुश रखेगा ये सोच कर एक औरत अपने आपको सौप देती हैं हमारी इज़त बचाएगा हमारा समान करेगा इसलिए वो कुद को सौपती है लेकिन तुने उस उमीद को तोड़ दिया एक औरत को मंगल सूत्र तोड़ते वे किसी ने नहीं देखा मगर आज तू देखेगा हाँ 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 उसे आपके कद्मों के पास दफनाया मेरे पिताजी जैसा चाहते थे मैं उसी तरह से सब के खेत बाट दूँगा आज के बाद इस गहों में कोई गुलाम नहीं और नहीं कोई जुल्म होगा सब यहाँ खुश रहेंगे मैं आपकी कसम खाके कहता हूं लेकिन आज मैं अनाथ हो गया जाजा जी अनाथ हो गया जै तू अनाथ नहीं है तेरे साथ हमेशा नंदनी रहेगी और यह गाओं वाले भी रहेंगे मैं और गाओं सया कहरा यह 소ात्लिए कल दोके ओस्टी जएंगे धार जाने के बाद हऊस्पिटल जायें यह हॉस्पिटल जाने के बाद हदि करें हुआ है खाख हुआ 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 है